Hello friends, welcome back to our channel. मैं आज आप लोगों के साथ एक नॉर्मल सा लुक शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें मैं पहले यहाँ पर कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। जहाँ जहाँ पर मुझे कंसील करना है वो वो एरिया में मैं कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। कंसीलर अप्लाई करने के बाद उसे अच्छे से आप कॉम्पैक्ट से सेट कर ले, या फिर अगर आपके पास लूज़ पाउडर हो तो उसे भी आप सेट कर सकते हो। कॉम्पैक्ट अच्छे से सेट हो जाने के बाद यहाँ पर मैं नॉर्मल सा लुक आई लुक क्रिएट करूँगी, जिसके लिए मैं रिवॉल्यूशन का पैलेट ले रही हूँ और उसमें से मैं brown shade as a transition shade apply कर रही हूँ। और अप्लाई करके आप उसे अच्छे से ब्लेंड कर लो। इतना ब्लेंड कर लो कि आपका जो एरिया है उसमें ट्रांजिशन शेड अप्लाई हो जाए। ट्रांजिशन शेड अप्लाई होने के बाद हम उसे और नेचुरल लुक देने के लिए मैं यहाँ पर लाइट शेड ले रही हूँ। लाइट शेड को आप ट्रांजिशन शेड के ऊपर अप्लाई करो और अच्छे से अप्लाई करके आप उसे ब्लेंड करो। इतना ब्लेंड करो कि हमें हमारा डिज़ायर शेड मिल जाए। उसके बाद यहाँ पर आप गोल्डन शिमर ले और उसे आप जहाँ पर मिडल पोर्शन हो, जहाँ पर हमारा कट क्रीज एरिया तक का होता है, वहाँ तक का आप गोल्डन शिमर को अप्लाई करो। और ज़्यादा अच्छा इफ़ेक्ट देने के लिए यहाँ पर मैं थोड़ा सिल्वर भी अप्लाई कर रही हूँ। ये सारी चीज़ें होने के बाद हमें आइज़ को पूरा करना है, तो उसके लिए यहाँ पर मैं कंसीलर से उसे शेप दे रही हूँ। कंसीलर से शेप देने के बाद आप उसे अच्छे से ब्लेंड करो। इससे हमारे कंसीलर की वजह से एक अच्छा सा लुक आता है कि हमने हमारे आइज़ को अच्छे से करे हैं। लास्टली हमें अगर अपने आइज़ को और अच्छा लुक दिखाना है ताकि वो बड़ा दिखे, तो हम फ्रंट पोर्शन पे जो इनर साइड रहता है वहाँ पर हम एक नॉर्मल सा जो बहुत ही अच्छा पॉपअप हो, तो यहाँ पर मैंने गोल्डन शिमर ली हूँ और उसे मैं अपने फ्रंट एरिया में लगा दे रही हूँ। और आइज़ को कंप्लीट करने के लिए जैसा हमने ट्रांजिशन शेड अप्लाई करे वैसे ही ट्रांजिशन शेड मैं यहाँ पर नीचे के पोर्शन में भी अप्लाई कर रही हूँ ताकि मेरा आइज़ लुक कंप्लीट हो जाए। और आपको अगर आपके आइज़ को बहुत नेचुरल दिखाना है तो यहाँ पर आप मेबलिन का जेल आईलाइनर यूज़ कर सकते हो। जेल आईलाइनर हमारे आइज़ को एक अलग ही लुक देते हैं। और मैं यहाँ पर आज ब्लश थोड़ा अलग तरीके से अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने पैक का क्रेयॉन लिपस्टिक ली हूँ और उसे एज अ ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। ये हमारे फेस को एक नेचुरल सा ब्लश वाला लुक देंगे, तो इस वजह से आज मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ। अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल्स हो या फिर ऑफिस गोइंग हो या फिर टीनेजर हो तो आप लोग ऐसा makeup कर सकते हो। अगर आप लोगों को ये मेरा लुक पसंद आए तो आप लोग लाइक ज़रूर करें।